हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes for हिस्ट्री। आज से मैं civil services, NET, JPSC, bpsc और विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में इतिहास से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको ऑब्जेक्टिव तरीके से तैयारी शुरू करूंगा। तो आज मैं एंसेंट हिस्ट्री का पहला चैप्टर जो है सिंधु घाटी सभ्यता, इस चैप्टर को लेकर आया हूं। तो सिंधु घाटी सभ्यता शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें बताना चाहूँगा। इसके कुछ इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चंस बनते हैं या इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं उन्हीं का एक कलेक्शन मैंने तैयार किया है जिससे आपको काफ़ी हद तक इस विषय को समझने में सहायता मिलेगी। तो चलिए आप हमें देखते जाएं और उसे नोट भी करते चलेंगे। सिंधु सभ्यता का काल जो है वो 2350 से लेकर 1750 ईसा पूर्व माना जाता है। ये जो है कार्बन डेटिंग पद्धति, जिसे हम सी फोर्टीन मेथड भी कहते हैं, उसके आधार पर इसका कालक्रम निर्धारित किया गया। इसे अन्य नामों से हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है सिंधु सभ्यता को, क्योंकि इसका जो प्रथम उत्खनन केंद्र था या स्थल था वह हड़प्पा था। इस कारण इसे सिंधु घाटी सभ्यता अथवा हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। अब आते हैं कि सर्वप्रथम इसके अवशेष की प्राप्ति कब हुई थी। सर अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा इस क्षेत्र में 1875 ईस्वी में खुदाई की गई थी, जिससे हमें इस सभ्यता का ज्ञान हुआ था। इसका अन्य स्थल क्या है? मोहनजोदड़ो, जिसे हम मुर्दों के टीले के नाम से भी जानते हैं। अब इसकी चौहद्दी को समझ लें। जैसे आप ये इसको इस फिगर को देख पा रहे होंगे तो इसकी चौहद्दी हम समझ लेते हैं। ये हो गया आपका नॉर्थ, जिसे उत्तर कहते हैं, नीचे हो जाता है दक्षिण, ये हो जाता है पूर्व जिसे हम ईस्ट कहते हैं, और इधर हो गया पश्चिम। तो सर्वाधिक पश्चिमी पूरा स्थल यानी इस तरफ का जो क्षेत्र है वह है सुतकागेडोर, जो बलूचिस्तान में पड़ता है, ठीक है। इसका सबसे पूर्वी पूरा स्थल यानी इस तरफ का जो क्षेत्र है वह आलमगीरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इसका सबसे उत्तरी पूरा स्थल यानी सबसे ऊपर का जो भाग है वह मांदा जिला अखनूर में है, ये जम्मू कश्मीर राज्य में पड़ता है। और इसका सबसे दक्षिणी यानी सबसे नीचे का जो स्थल है वो दायमाबाद, जो कि महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र राज्य के अंतर्गत आता है। ये इसकी चौहद्दी है, आप लोग इसको नोट कर लेंगे, इससे सवाल जरूर आएंगे। पश्चिमी हो गया सुतकागेडोर, पूर्वी हो गया आलमगीरपुर, उत्तरी स्थल हो गया मांदा जम्मू कश्मीर, और दक्षिणी पूरा स्थल दायमाबाद महाराष्ट्र। अब आते हैं इसके विभिन्न स्थल और इसके नदी और किस ने इसकी खोज की है इसको समझने का। ये स्थल हो गए हड़प्पा स्थल या सिंधु सभ्यता के स्थल, इनकी नदी के किनारे बसी हुई है, ये हो गए, और इसके खोजकर्ताओं का नाम है। तो एक एक करके आप देखेंगे और उसे राइट डाउन भी करेंगे। हड़प्पा जो सभ्यता है वो रावी नदी के किनारे बसी हुई है और इसके खोजकर्ता का नाम है दयाराम साहनी।
ठीक है, इस प्रकार जब मोहनजोदड़ो की बात करते हैं तो मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे बसा है और इसके खोज करता है राखाल दास बनर्जी। ठीक है, आगे चलते हैं। चान्हूदाड़ो के विषय में कह सकते हैं यह सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके स्थापनाकर्ता या खोजकर्ता का नाम है गोपाल मजुमदार। कालीबंगा की बात करें, कालीबंगा जो सिंधु स्थल है यह घग्गर नदी के किनारे बसी हुई है और इसके खोजकर्ता का नाम है थापर और लाल। इसी तरह से अगला जो हमारा सैंधव स्थल है वो है कोटदीजी, जो सिंधु नदी के किनारे बसा है और इसके खोजकर्ता है फजल अहमद। इसी तरह रंगपुर, रंगपुर के खोज नदी है बगल में मांदर, मांदर नदी, नदी के किनारे बसा हुआ है और इसकी खोज करता है रंगनाथ राव। उसी तरह रोपड़ जो सैंधव स्थल है उसके सतलज नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके खोज करता है यज्ञदत्त शर्मा। उसके बाद हम लोथल को देखें तो लोथल जो है ये भोगवा नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके खोजकर्ता का नाम है रंगनाथ राव। उसी तरह से आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके खोजकर्ता है यज्ञदत्त शर्मा। सूतका गैडोर की बात करें तो ये दास्त नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके खोजकर्ता का नाम है जॉर्ज डेल्स, पूरा नाम है जॉर्ज डेल्स। उसी तरह बनावली जो है ये रंगोई नदी के किनारे बसी हुई है और इसके खोजकर्ता है रविंद्र सिंह विष्ट। धोलावीरा नदी का नाम नहीं दिया हुआ है, इसके खोजकर्ता नाम है रविंद्र सिंह विष्ट। तो ये जो चीज़ें हैं आपको याद रखनी है, इससे संबंधित किस नदी स्थल के किनारे बसा हुआ और इसके खोजकर्ता कौन है, ये संबंधित सवाल पूछे जा सकते हैं। इसे हमने आसानी से समझने के लिए कुछ फॉर्मूला डिराइव किया है। ये फॉर्मूला आपके सामने। हड़प्पा को हमने हरदी के संबोधन से कहा है। हरदी को अगर आप तोड़ के देखिए तो हड़प्पा र से रावी नदी के किनारे और द से दयाराम साहनी। तो ये फॉर्मूला अगर आपने हरदी याद रखा तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। उसी प्रकार मोहनजोदड़ो को हमने मोहन सिरा के नाम से शॉर्ट फार्मूला निकाला है। मोहनजोदड़ो, मोहन सिरा, मोहन से मोह से मोहनजोदड़ो, सी से सिंधु नदी और रा से सिरा, राखाल दास बनर्जी। इसी तरह से आप चान्हूदाड़ो को देखिए, ये चशगोम है। चशगोम का मतलब हो गया चान्हूदाड़ो सिंधु नदी के किनारे और गोम का मतलब गोपाल मजुमदार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कोट दीजी को जो है हमने कोसिफ फॉर्मूला से बनाया है, यानी कोट दीजी जो है सिंधु नदी के किनारे बसी है और इसके खोजकर्ता का नाम है कोसिफ, फ, फसिल, फ से फजल अहमद। इसके बाद हम आते हैं रंगपुर का, तो रंगपुर जो है रमर, र इसका पहला वर्ड, इसका म और इसका र। रंगपुर मादर नदी के किनारे रंगनाथ राव ने इसकी खोज की। इसके बाद आते हैं आपका है रोपड़। रोपड़ में रसत यज्ञ, रोपड़ देखिए, रोपड़ में सतलुज नदी के किनारे है और रसत, सतलुज का रसत हो गया, यज्ञ, यज्ञदत्त शर्मा का यज्ञ। आगे हम देखेंगे लोथल जो है लोभ रंग फॉर्मूला है, तो लोथल के लिए लोभ रंग यानी लोथल भोगवा नदी के किनारे और रंग मतलब रंगनाथ राव, ठीक है। इसी प्रकार से आलमगीरपुर के बारे में देखेंगे, अहियज्ञ, आलमगीरपुर ही से हिंडन और यज्ञ का मतलब यज्ञदत्त शर्मा। इसी प्रकार सुत का गेडोर का सुददास, सुददास का मतलब सुत का गेडोर दास नदी के किनारे डेल्स नदी के। बनावली का बरगोर, बनावली बर यानी रंगोई और गोर का मतलब रविंद्र सिंह वेस्ट, ठीक है। इसी तरह से धोलावीरा का धौर यानी धोलावीरा रविंद्र सिंह वेस्ट के द्वारा खोजी गई। ये फॉर्मूला है, आप इसको नोट कर लेंगे। अब हम आते हैं कि प्रमुख सैंधव स्थल, उसकी वर्तमान स्थिति और उत्खनन से प्राप्त होने वाले अवशेष। यहाँ पर हो गए स्थल, इसकी वर्तमान स्थिति कहाँ पर यह अवस्थित है और उस उत्खनन से प्राप्त होने वाले अवशेष, इससे भी संबंधित सवाल आपको पूछे जा सकते हैं इससे। तो सबसे पहले हमारा है हड़प्पा। हड़प्पा जो है इसकी वर्तमान स्थिति मुल्तान में है, ये पाकिस्तान में पड़ता है। यहाँ से हमें क्या मिला है? अन्नागार के साक्ष्य मिले हैं, निचले नगर की योजना मिली है और कारीगरों की बस्ती के प्रमाण हमें हड़प्पा में देखने को मिलते हैं। इसके बाद है हमारा मोहनजोदड़ो, जो कि लरकाना जिले में है और ये भी क्षेत्र जो है पाकिस्तान में आता है। यहाँ से हमें क्या प्राप्त हुआ है? विशाल स्नानागार, सामुदायिक भवन, पक्की ईंटें और निर्मित बुर्ज, है ना, इस तरह की चीज़ें हमें मोहनजोदड़ो से देखने को मिलती है। तीसरा जो हमारा स्थल है लोथल। लोथल के बारे में कहा जाता है कि यह इसकी वर्तमान स्थिति गुजरात में है, यह वर्तमान नाम, और यहाँ गोदीबाड़ा यानी डॉकयार्ड जिसको बोलते हैं, बंदरगाह पोर्ट, वो मिला है। भवन एवं दुकान के साक्ष्य मिले हैं। चानूदाड़ो ये सिंध में पड़ता है, पाकिस्तान में भी आ, आ गया है और इस क्षेत्र में हमें पकी हुई ईंटों से निर्मित भवन, मनके बनाने के कारखाने, झूकर और झांगर संस्कृति के उल्लेख मिलते हैं। इसके बाद आता है कालीबंगा, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है काली चूड़ियाँ, ठीक है। ये हमें मिला है गंगानगर राजस्थान से और यहाँ ये अभी इसका वर्तमान स्थल है और यहाँ से हमें लकड़ी की नालियाँ, इस स्थल से सैंधव स्थल की तीसरी राजधानी भी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे हम, बनावली। बनावली के विषय में हम देखते हैं इसका क्षेत्र हिसार हरियाणा में पड़ता है। यहाँ से हमें ताम्र उपकरण प्राप्त हुए हैं, मनके, बाट, लिपि युक्त मोहरें मिली हैं और वनाग्र आदि प्राप्त हुए हैं। इसका सातवां स्थल है कोटदीजी, जिस जो सिंध के में पड़ता है और यहाँ पत्थर की बनी मकान की नींव, कच्ची ईंटों की दीवारें, वनाग्र और एक कोटदीजी संस्कृति के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। इसके पश्चात आगे बढ़ते हैं सुत का गैंडोर।
यह दाश नदी के पूर्वी किनारे पर बसा हुआ है और इसके पास हमें एक बंदरगाह, दुर्ग, नगर योजना के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आगे चलते हैं डाबरकोट। डाबरकोट से हमें लोरालाई के दक्षिण प्रदेश में ये संस्कृति मिलती है और यहाँ पे प्राक हड़प्पा एवं हड़प्पोत्तर संस्कृति के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। हमारा अगला स्थल है रोपड़, जो शिवालिक पहाड़ियाँ जो पंजाब के इर्द गिर्द है वहाँ पर पाई जाती हैं और यहाँ से हमें कांचली मिट्टी, आभूषण, ताम्र की कुल्हाड़ी एवं मोहर प्राप्त हुई है और कच्ची ईंटें के भवन भी मिले हैं। अगला जो स्थल है हमारा वह है बाड़ा। वहाँ से वह हम वर्तमान में पंजाब रोपड़ में स्थित है और यहाँ से हमें प्राक हड़प्पा संस्कृति से मिलते जुलते साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इसी कड़ी में हमारा जो अगला स्थल है वह है राखीगढ़ी। राखीगढ़ी में जो कि अभी वर्तमान में जिंद हरियाणा में पड़ता है, यहाँ से हमें लिपिबद्ध मोहर प्राक हड़प्पा कालीन संस्कृति के पुरावशेष प्राप्त हुए हैं। इसके पश्चात संघोल एक जगह है जो कि चंडीगढ़ में पड़ता है। यहाँ से हमें मकान की दीवारें, कटी हुई मिट्टियाँ, कच्ची ईंटें, बाड़ा संस्कृति के साक्ष्य से मिलते जुलते साक्ष्य भी मिले हैं। मालवन जो सभ्यता है वह सूरत गुजरात में पाई गई है। वर्तमान में यह गुजरात या सूरत में है। यहाँ सिंचाई हेतु नहर, कच्ची ईंटों का चबूतरा और मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं। इसके पश्चात सुरकोटदा जो कच्छ गुजरात में है, यहाँ आवासीय मकान, कच्ची ईंटों के मकान, अस्थि कलश, बड़ी चट्टान से ढकी हुई एक कब्र और अग्निकांड के प्रमाण मिलते हैं। इसके अलावा अगला जो स्थल है हमारा रोजड़ी, ये राजकोट गुजरात में है। यहाँ घेराबंदी के प्रमाण मिले हैं, भीषण अग्निकांड के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, मिट्टी के बर्तन और आभूषण भी मिले हैं। अगला स्थल है हमारा रंगपुर, यह अहमदाबाद गुजरात में अवस्थित है। यहाँ कच्ची ईंटों की सुरक्षा दुर्ग, इमारत, नालियाँ, मिट्टी के बर्तन एवं आभूषण एवं विकसित तथा पतनोन्मुख हड़प्पा सभ्यता का प्रमाण मिले हैं। इसके अलावा अगला स्थल है मिताथल, जो भिवानी हरियाणा में उपस्थित है। यहाँ गढ़ी और निचले नगर की योजना तथा सुनिश्चित नगर विन्यास प्राप्त हुए हैं। पुरानी एवं खंडित ईंटों से बने मकान एवं आभूषण, खिलौने, ताम्र उपकरण और विशिष्ट बर्तन प्राप्त हुए हैं। इसके बाद जो हमारा अगला सैंधव स्थल है वह है बड़गांव एवं अमखेड़ी, जो सहारनपुर उत्तर प्रदेश में पड़ता है। यहाँ से हमें कांचली मिट्टी की चूड़ियाँ, तांबे का छल्ला, मिट्टी के बर्तन आदि प्राप्त हुए हैं। आलमगीरपुर जो कि मेरठ में पड़ती है, यहाँ पे पतनोन्मुख हड़प्पा के प्रमाण प्राप्त हुए हैं।
सोतकाकोह बलूचिस्तान में पड़ता है। यहाँ व्यापारिक क्षेत्र के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नाल के विषय में बताएं तो ये बलूचिस्तान में भी पड़ता है। यहाँ समाधान के साक्ष्य मिले हैं और प्राक हड़प्पा हड़प्पा संस्कृति छैनी, छुरा, तांबे की कुल्हाड़ी अंत्येष्टि सामग्री के रूप में प्राप्त हुई है। इसके बाद हम कुल्लू और गेट्टी को देखते हैं जो कि बलूचिस्तान में ही है। यहाँ से पांडुरंग के मृदभांड, मिट्टी की मूर्तियाँ, चट फलक और सेलखड़ी आदि प्राप्त हुई हैं। पांडुरंग के मृदभांड सॉरी प्राप्त हुए हैं। अगला जो स्थल है अली मुराद जो कि सिंध में पड़ता है। यहाँ से हमें मिट्टी की मूर्तियाँ, चाट फलक, सेलखड़ी एवं कार्लेनियन के मनके एवं कुआं, ये सब चीज़ें प्राप्त होती हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब हम सैंधव स्थल के उत्खनन काल को याद करेंगे। सैंधव स्थल के उत्खनन काल के विषय में देखें तो ये प्रमुख स्थल हो गए और ये उनका काल हो गया। हड़प्पा का उत्खनन काल है 1921, मोहनजोदड़ो का उत्खनन काल 1922, कालीबंगा का उन्नीस सौ तिरपन और 60, चानूदोड़ो का 1931, लोथल का उन्नीस सौ सत्तावन, सुरकोटड़ा का उन्नीस सौ उनहत्तर, रंगपुर उन्नीस सौ चौवन, बनावली में उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर और सुतका गेंडोर का उन्नीस सौ बासठ में खुदाई की गई थी। अब आगे चलते हैं कि हड़प्पा संस्कृति के पतन के संदर्भ में विभिन्न मतों मत एवं उनके प्रतिपादक, जिन्होंने अलग-अलग सिद्धांत दिए हैं हड़प्पा संस्कृति के पतन के विषय में, तो ये कुछ मत हो गए और ये उसके प्रतिपादक हो गए। जैसे कुछ मत ये है कि आर्यों द्वारा हड़प्पा संस्कृति का विनाश हुआ, तो ये कौन दिए हैं? व्हीलर और गार्डन नाम के व्यक्ति ने, ये विद्वान हैं। कुछ विद्वानों ने भीषण बाढ़ द्वारा सभ्यता का अंत बताया, उसमें मार्शल, मैके और एस आर राव प्रमुख हैं। उसके बाद मोहनजोदड़ो के आगजनी द्वारा विनाश को बताया है डी डी कौसंबी ने। वर्षा की कमी से कृषि एवं पशुपालन का विनाश ये बताया है ऑरल स्टाइन ने। इसके बाद भूकंप द्वारा विनाश बताया है डेल्स के द्वारा। जल प्लावन एवं भूतात्विक परिवर्तन द्वारा नाश बताया है दयाराम साहनी ने। अलावृष्टि एवं जलवायु परिवर्तन बताया है आर एल स्टाइन और अमलानंद घोष ने। और प्राकृतिक आपदा द्वारा नाश कैनेडी के द्वारा बताया गया है। और प्रशासनिक शिथिलता के कारण पतन हुआ है, ये विचार व्यक्त किया है सर जॉन मार्शल ने। ठीक है, चलिए अब हम कुछ महत्वपूर्ण बातों को आपको नोट कराना चाहेंगे जो कि आपके परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है, तो वो नोट करेंगे। यह प्रथम नगरीय सभ्यता थी सिंधु सभ्यता। सर्वप्रथम सर जॉन मार्शल ने बृहद स्नानागार की खोज की थी।
स्वतंत्रता के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल गुजरात में मिले हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागार सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता से ही स्वास्तिक चिन्ह के अवशेष मिले हैं। सैंधव सभ्यता से प्रयुक्त ईंटों का अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक में था। पहली बार कपास उपजाने का श्रेय हड़प्पा वासियों को है। मोहनजोदड़ो से घोड़े के दांत, लोथल से घोड़े की लघु मृण मूर्तियां एवं सुरकोटदा से घोड़े की अस्थियों के अवशेष मिले हैं। जुते हुए खेत का प्रमाण साक्ष्य प्रथम साक्ष्य प्राक सैंधव स्थल कालीबंगा से मिला है। चावल के प्र-, प्रथम साक्ष्य लोथल से मिले हैं। सैंधव मोहरों में एक श्रृंगी साण के उत्कीर्ण चित्र सर्वाधिक मिलते हैं। कालीबंगा एवं लोथल से हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। मेलुहा सिंधु क्षेत्र का ही प्राचीन नाम था। ऋग्वेद में हड़प्पा सभ्यता को हरियूपिया कहा जाता था या कहा गया है। सिंधु सभ्यता त्रिभुजाकार क्षेत्र में फैली हुई थी तथा उसका क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर था। हड़प्पा सिंधु सभ्यता की प्रथम राजधानी स्वीकार की गई है। हड़प्पा से प्राप्त एक दर्पण तांबे से निर्मित है। हड़प्पा से प्राप्त मुद्रा में गरुड़ का अंकन मिला है। मोहनजोदड़ो में कांसे की बनी नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। हड़प्पा में तांबे की बनी इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो में पांच बेलनाकार मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। लोथल से एक शव प्राप्त हुआ है जो कब्र में करवट लिए हुए लिटाया गया है। शव का सिर पूरब और पैर पश्चिम दिशा में है। लोथल से एक ऐसी कब्र प्राप्त हुई है जिसमें दो शव एक दूसरे से लिपटे हुए हैं। लोथल और कालीबंगा में अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। लोथल से गोडी, गोदी जिसे हम डॉकयार्ड कहते हैं, बंदरगाह पोर्ट के अवशेष प्राप्त हुए हैं। चान्हूदाड़ो से प्राप्त एक पात्र में जला हुआ कपाल मिला है।
चान्हूदाड़ो से एक मनके बनाने के कारखाने प्राप्त हुए हैं। सिंधुवासी बतख को अत्यधिक पवित्र मानते थे। सिंधुकालीन मुद्राएं वर्गाकार, चतुर्भुजकार तथा बेलनाकार होती हैं। उत्खनन से प्राप्त सुइयों से ज्ञात होता है कि सिंधुवासी सिला हुआ कपड़ा पहनते हैं थे। सिंधुवासियों की लिपि चित्र प्रधान लिपि थी। इसमें 400 वर्ण हैं। सिंधु लिपि दाईं से बाईं और फिर बाईं से दाहिने और लिखी जाती थी। इसी कड़ी को हम आगे बढ़ाते हैं। सिंधु सभ्यता से और क्या संभावित प्रश्न हो सकते हैं उनको देखेंगे। मोहनजोदड़ो की खुदाई से बुने हुए सूती कपड़ों के टुकड़े मिले हैं। चांदी का सर्वप्रथम प्रयोग हड़प्पा काल में हुआ था। हड़प्पा काल में मातृदेवी की प्रधानता थी। लोथल में एक तराजू पाया गया है। खिलौने के रूप में कांसे की गाड़ियां, हड़प्पा से मोहर पर एक जलयान का चित्रण लोथल से प्राप्त हुआ है। सैंधव सभ्यता के हथियार पत्थर, तांबे, कांसे के बने हुए होते थे। सैंधव सभ्यता का सुमेर, ईरान, बहरीन से व्यापारिक संबंध था। हड़प्पा संस्कृति का समाज मातृसत्तात्मक था। सिंधु निवासियों का मुख्य भोज्य पदार्थ गेहूं था। कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन का साक्ष्य हड़प्पा से प्राप्त हुआ है। लोथल से फारस की मुहरें भी मिली हैं। हड़प्पा कालीन स्थल हल्लूर से तलवार बनाने के साक्ष्य मिले हैं। फर्श में अलंकृत ईंटों का प्रयोग केवल कालीबंगा में ही किया गया है। इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि सिंधु सभ्यता से या हड़प्पा सभ्यता से इस प्रकार के प्रश्न आपको Net में, jpsc में, bpsc में, Ssc वगैरह में, Tet, Ctet आदि में पूछे जा सकते हैं। तो आप बड़ी बारीकी से इसको पढ़ें। इसके बाद हम इससे संबंधित प्रश्न निकाल कर आपको प्रैक्टिस सेट के माध्यम से एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में आपसे पूछेंगे और आपका परीक्षण भी करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।